महर्ची वालमिकी के कर्मभूमी, माता सीता के शरणभूमी और लवकुष के यी भूमी पर हम सब के प्रणाम करतानी राजपाल स्री राजेंद्र और रिलेकर जी, मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी नित्यानन राय जी, उपमुक्य मंत्री विजय कुमार चुना जी, समराट चोधरी जी, राजे सरकार में मंत्री, वरिश्ट नेता, विजय कुमार चोधरी जी, संतोष कुमार सुमन जी, सांसत संजय जैस्वाल जी, राधा मोन जी, सुनिल कुमार जी, रमा देवी जी, सतिश्चंद्र दूबे जी, अन्य सभी वरिश्ट में आउनुभाव, और बिहार के मेरे प्यारे भाईयों और मैंनों, ये वो भूमी है, जिसने भारत की आजादी की लड़ाई में, नए प्राणफु के, नए चेतना का संचार किया, इसी धर्ती ने मोहंदास जी को महत्मा गांधी बना दिया, विख्षित बिहार से, विख्षित भारत, इस संकल पर लेने के लिए, बेतिया से बहतर, चंपारण से बहतर, और कोई स्थान हो सकता है, क्या बोला? और आज, यहां इतनी बड़ी संख्या में, आप सभी, हम NDA के सभी सात्यों को आशिरवात देने के लिए आए, आज बिहार के अलग-अलग विदान सभाख्षेत्रों, लोग सभाख्षेत्रों से भी, हजारों लोग, विख्षित भारत संकल पर इस कारकम में, अपने अपने स्थान पर जुड़े हैं, मैं बिहार के सभी लोगों का अभिनंदन करता हूँ, मैं आप सबसे ख्षमा भी मांगता हूँ, क्योंकि मुझे आने में जड़ा ज़्यादा विलंभ हो गया, मैं बंगाल में था, और इन दिनों बंगाल का कुछ साह भी कुछ और ही है, वहां बारा किलोमेटर का रोर सो था, तो बड़ी मुश्किल से मैं समय कम करने की कोशिज तो कर रहा था, लेकिन इसके कानन लेट पहुँचा, आपको जो कठिनाई हुई, इसके लिए मैं आप सब की छबा मांगता हूँ, साथ्यों, बिहार वो धर्ती हैं, जिसने सदियों तक देश का नित्रुत्व किया है, बिहार वो धर्ती हैं, जिसने एक से बढ़कर एक प्रतिबाबान व्यक्तित्व मा भारती को दिये हैं, और ये सच्चाई है, जब जब बिहार समरुद्ध रहा है, तब भारत समरुद्ध रहा है, इसलिए विक्सिद भारत के लिए बिहार का विक्सिद होना उत्रा ही जरूरी है, मुझे खुशी है कि बिहार में विकास का डबल इंजिन लगने के बाद विक्सिद बिहार से जुड़े कारियों में और तेजी आ गई है, आज भी करीब तेरा हजार करोड रुप्य की योजनाओं का उपहार बिहार को मिला है, इसमें रेल, रोड, इथेनॉल प्लांट, सीटी गैस सप्लाई, एलपीजी गैस, ऐसी अनेक एहम परियोजनाई शामिल है, विक्षित बिहार के लिए हम यही तेजी पकड़नी है, इसी तेजी को बनाए रखना है, आप सभी को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बधाई, साथियों, आजाजी के बाद के दसकों में, बिहार की एक बहुत बड़ी चुनोती रही है, यहां से युवाओं का पलायन, जब बिहार में जंगल राज आया, तो यह पलायन और ज़्यादा बढ़ गया, जंगल राज लाने वाले लोगों ने सीर पर सिरिफ अपने परिवार की चिंता की, बिहार के लाखों बच्चों का भविश्या दाउ उपर लगा दिया, बिहार के मेरे नवज़वान सासी दूसरे रज्यों के दूसरे सहरों में रोजी रोटी के लिए जाते रहे, और यहां एक ही परिवार फलता फुलता रहा, कि इस तरह एक-एक नोकरी के बदले जमीनों पर कबजा किया गया, क्या कोई भी व्यक्ति सामान या मानवी को इस प्रकार से लूटने वालों को माप कर सकता है क्या, बिहार में जंगल राज लाने वाला परिवार बिहार के युवाओं का सबसे बड़ा गुनःगार है, जंगल राज के जिम्मेदार परिवार ने बिहार के लाखों नवजवानों से उनका भाग्य छिल लिया, ये एंडिये सरकार है, जो इस जंगल राज से बिहार को बचा कर इतना आगे लाई है, साथियों, एंडिये की डबल इंजीन सरकार का प्रयास है कि बिहार के युवाओं को यहीं बिहार में नोक्री मिले, यहीं बिहार में रोजगार मिले, आज जिन हजारों करोड रुप्यों की परियोजनाओं का लोकारपन और सिलान्यास हुआ है, उसके मूल में भी यही भावना है, आखिर इन परियोजनाओं के सबसे बड़ी अलाभारती कौन है, इसका सबसे अधिक लाभ उन नवजवानों को होगा, जो अभी रोजगार करना चाहते हैं, जो स्कूल कॉलेज में पढ़ रहे हैं, आज गंगाजी पर 6 लेन के, 6 लेन के, केबल आधारित ब्रीच का सिलान्यास हुआ है, बिहार में 22,000 करोड रुपिये से, एक दर्जन से अधिक, पूल पर काम चल रहा है, जिनमे से 5 पूल तो गंगाजी पर बन रहे हैं, ये पूल, ये चवडे रास्ते ही, वही तो विकास का मार्ग बनाते हैं, उद्योगों को लाते हैं, ये जो बिजली से चलनी वाली टेने चल रही है, बंदे भारत जैसी आधुनिक ट्रेने चलने लगी है, ये गति किसके लिए हैं, ये उन नव जमानों के लिए हैं, जिनके माता पिता ने ऐसी सुविदाओं के सपने देखे थे, ये जो इंफ्रास्तेक्टर बन रहा है, ये रोजगार का बहुत बड़ा माध्यम होता है, इसमें मद्दूर हो, ड्राइवर हो, सर्विसिस से जुड़े लोग हो, इंजिरियर हो, ऐसे अनेक छेत्रों के रोजगार इससे पैदा होते हैं, यानि ये जो हजारो करोड रुपिय सरकाल लगा रही है, ये पैसा बिहार के सामान्य परिवारों के पास ही पहुचेगा, इससे रेत, पत्तर, इट, सिमेंट, स्टील, ऐसे अनेक उद्योगों को, फैक्टरियों को, छोटे-छोटे दुकानों को, बल मिलने वाला है, साथियों, ये जितनी भी नई ट्रेने चल रही हैं, पत्रियां बीच रही हैं, ये सब कुछ, आज भारत में ही बन रहा है, मेड इन इंडिया है, यानि इसमें भी भारत के ही लोगों को रोजगार मिल रहा है, बिहार में भी रेल इंजिन बनाने वाली आधुनिक फैक्टरियां, इंडिया सरकार ने बनाई है, आज पुरी दुनिया में डिजिटल इंडिया की बहुत बड़ी चर्चा है, और मैं आपको एक बात और बोलू, आज कई विक्षित देशों में भी ऐसी डिजिटल व्यवस्ता नहीं है, जो बेतिया में चंपारण में उपलब्द है, विदेशी नेता जब मुझसे मिलते हैं, तो पूछते हैं, कि मोदी जी, आपने ये सब इतनी जल्दी कैसे किया, तब मैं उन्हें कहता हूं, कि मोदी ने नहीं, ये भारत के नवजवानों ने किया है, मोदी ने तो भारत के हर युवा को, उनके हर कदम पर, साथ देने की गारंटी दी है, और विक्सित बिहार के लिए, आज यहीं गारंटी, मैं बिहार के युवा को भी दे रहा हूं, और रहुआ जानते बानी है, मोदी के गारंटी, मने गारंटी पुरा होके के गारंटी, साथियों, एक तरफ नया भारत बन रहा है, वहीं दूसरी तरफ आर्जेडी कॉंग्रेस और इनका इंडी कट बंदान अभी भी विश्वी सदी की दुनिया में जी रहा है, एंडी एकी सरकार कह रही है, कि हम हर घर को सूर्य घर बनाना चाहते हैं, हम चाहते हैं, कि हर घर की छट पर सोलर प्लांट हो, उससे वो घर भी कमाएं, और उसे बिजली भी मुप्त मिलें, लेकिन इंडी गड़ बंदान अभी भी लाल टैन की लोके ही परोसे जी रही है, जब तक बिहार में लाल टैन का राज रहा, तब तक सिर्फ एक ही परिवार की गरीबी मिटी, एक ही परिवार सम्रद्ध हुआ, साथियों, आज जम मोदी ये सच्चाई बताता है, तो ये मोदी को गाली देते हैं, प्रस्टाचारियों से भरे इंडी गड़ बंदन का सबसे बड़ा मुद्धा है, मोदी का परिवार नहीं है, ये लोग कहते हैं कि इंडी गड़ बंदन के परिवार बादी नेताओं को, लूटने का लाइसेंस मिलना चाहिए, क्या लूटने का लाइसेंस मिलना चाहिए क्या, मिलना चाहिए क्या, आज भार रतना करपुरी ठाकुर्जी अगर होते हैं, तो ये उनसे भी यही सवाल पूचते हैं, जो मोदी से पूच रहे हैं, परिवारबाद और प्रस्टाचार के कट्टर समर्थर ये आज पुझ्यबापू, जेपी, लोहिया, बाबा साब अम्बेड करको भी कटगरे में खड़ा करते इन्होंने भी तो अपने परिवार को बढ़ावा नहीं दिया, बल्कि देश के हर परिवार के लिए जीवन खपा दिया साथियों, आपके सामने वो व्यक्ति है, जितने बहुत छोटी आयू में, गर छोड़ दिया था बिहार का कोई भी व्यक्ति, किसी भी राज्य में रहें, लेकिन छट पुझा पर, दिवाली पर, गर जरुन लोड़ता है लेकिन वे मोदी, जिसने बच्पन में ही गर छोड़ दिया, मेरा कौन सा गर है, जहां मैं लोटू, मेरे लिए तो, पूरा भारत ही मेरा गर है हर भारत वासी मेरा परिवार है इसलिए आज हर भारत ये कह रहा है, हर गरीब, हर नवजवान कह रहा है मैं हूं मोदी का परिवार मैं हूं, मैं हूं हम बाने मोदी के परिवार साथियो, मैं गरीब की हर चिंता खत्म करना चाहता हूं इसलिए मोदी अपने गरीब से गरीब परिवार को मुफ्त राशन दे रहा है मुफ्त इलाज की सुविदा दे रहा है मैं चाहता हूं कि महिलाओ की जिंदगी से कठिनाईयां कम हो इसलिए मोदी महिलाओ के नाम पक के घर दे रहा है टॉइलेट दे रहा है बिजली पहुचा रहा है गेस का करेक्शन लग रहा है नल से जल्द की सुविदा हो रही है ऐसी चीजों पर काम कर रहे है मैं चाहता हूं कि मेरे देश के नवजवानों का भविश्य बहतर हो इसलिए मोदी रिकार्ड सिंख्या में मेडिकल कॉलेज बना रहा है एम्स बना रहा है आयाईटी बना रहा है आयायम बना रहा है ऐसे आधुनिक सिक्षन सुस्थान मेरे नवजवानों के भविश्य के लिए बना रहा है मैं चाहता हूं मेरे देश के किसानों की आई बड़े वो और ससकत हो इसलिए मोदी अपने अन्नदाता परिवार को उर्जा दाता और उर्वरक दाता बना रहा है आज बिहार समेत देश भर में इथेनौल के प्लांट लगाए जा रहे हैं कोशिश यही है कि गन्ना किसानों धान किसानों की उपद से देश में गाड़ियां भी चले और किसानों की कमाई भी बड़े कुछ दिन पहले ही NDA सरकार ने गन्ने की खरीत का दाम 340 रुप्य प्रती क्विंटल कर दिया है कुछ दिन पहले ही NDA सरकार ने दुनिया की सबसे बड़ी अनाज बंदारन योजना शुरू की है इसके तहट देश में बिहार में हजंगरों गोदाम बनाए जाएंगे बिहार के मेरे चोटे चोटे किसान परिवारों का जीवन आसान हो इसके लिए PM किसान सम्मान निदी के तहट भी उन्हें हजारों करोड रुपिये की मदद दी गई है यहां बेतिया के ही किसानों को करीब करीब 800 करोड रुपिये PM किसान सम्मान निदी के मिले है और इन परिवार वादियों ने आपके साथ क्या किया इसका एक उदान मैं आपको देता हूँ यहां बरवनी का खात कारखाना कब से बद्द पड़ा था इन परिवार वादियों को कभी इसकी चिन्ता नहीं हुई मोदिने किसानों को मददुरों को इसे फिर से शुरू करवाने की गारंटी दी थी आज यह खात कारखाना अपनी सेवा दे रहा है और नव जवानों को रोजगार भी दे रहा है और इसलिए ही लोग कहते हैं मोदि की गारंटी यानी गारंटी पुरा होने की गारंटी साथ्यों चुनाओं में यह जो इंडी गडबंदन वाले है न उनको पता है अब वो कहीं के रहने वाले नहीं है और अपनी हार तै देख इंडी गडबंदन के निशाने पर खुद भगवान राम भी आ गए है यहां बेतिया में मा सीता की अनुभूती है लवकुष्टी अनुभूती है इंडी गडबंद के लोग जिस तरह प्रभूशी राम और राम मंदिर के विरुद बाते बोल रहे हैं यह पूरे बिहार के लोग देख रहे हैं और बिहार के लोग ये भी देख रहे हैं कि भगवान से राम का अपमान करने वालों का साथ कौन दे रहा है यही परिवारबादी हैं जिनोंने दसकों तक राम लला को टेंट में रखा यही परिवारबादी हैं जिनोंने राम मंदिर न बने इसके लिए जीत और कोशिश की आज भारत अपनी विरासत अपनी संस्कृति का सम्मान कर रहा है तो इन लोगों के इसकी भी परिशानी हो रही है साथियों यह खेत्रा प्रकृती प्रेमी थारू जनजाती का खेत्रा है थारू समाज में प्रकृती के साथ प्रगती की जो जीवन शैली हम देखते हैं वो हम सब के लिए सबक है आज अगर भारत प्रकृती की रक्षा करते हुए विकास कर रहा है तो इसके पीछे थारू जैसी जनजाती की भी प्रेरना है इसलिए तो मैं कहता हूँ कि विक्सीद भारत के निर्माण के लिए सबका प्रेयास चाहिए सबकी प्रेरना चाहिए सबकी सीख चाहिए लेकिन इसके लिए एंडिये सरकार का चार सो पार होना उतना ही जरूरी है है के नहीं है कितना कितना देश को तीसरी सबसे बड़ी अर्थवबस्ता बनाने के लिए एंडिये एंडिये गरीबी से लोगों को बाहर निकालने के लिए एंडिये एंडिये युवाओं को रोजगार के नई अवसर देने के लिए एंडिये गरीबों को पक्के घर देने के लिए एंडिये, एक करोर घरों में सोलर पना लगाने के लिए एंडिये, तीन करोर लगपती दीजी बना ले के लिए एंडिये, देश के कौने कौने में बंदे भारत ट्रेंग चलाने के लिए, विक्सित भारत विक्सित बिहार के लिए एक बार फिर आप सभी का मैं बहुत बहुत धन्यवाज करता हूँ मेरे साथ बोलिए भारत माता की दोनों हाथ उपर करके पुरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धनिवाद